Hello everyone, welcome to my channel Priya's recipes. और आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक बहुत ही हेल्दी और टेस्टी सूप की रेसिपी। तो ये है एक ड्रॉप broccoli soup. टेस्टी होने के साथ ये सूप हेल्दी भी है। तो जो लोग वेट लॉस कर रहे हैं ना, उनको ये सूप बहुत हेल्प करेगा। तो चलिए देखते हैं कि ये broccoli soup कैसे बनाते हैं। तो broccoli soup बनाने के लिए पहले हमें जो चाहिए तो वो है broccoli. तो अक्सर ऐसा होता है कि हम broccoli खरीद तो लेते हैं, लेकिन इसका क्या बनाया जाए वो हमें पता नहीं होता है। या तो हम broccoli को उबाल के खाते हैं या फिर इसको फ्राई करके। तो आप एक बार ये broccoli soup बना के देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा। इस सूप में हम broccoli का सिर्फ ये फ्लावर को ही यूज़ करेंगे, बाकी इसके जो स्टंट्स हैं हमें उसको निकाल लेना है। तो हमें इसको ऊपर से ऐसे काटना है और सारे स्टंट्स को अलग रख देना है और फिर इस broccoli के फूल को हमें छोटे-छोटे पीसेस में अलग कर लेना है। तो देखिए मैं यहाँ पे कैसे कर रही हूँ। आप इसे जितना छोटे पीसेस में रखेंगे उतना ही अच्छा है, क्योंकि सूप में अगर सब्जियाँ बहुत ज़्यादा मुंह में लगेगा तो उतना अच्छा नहीं लगता है ना। तो इसलिए हमें इसे बहुत छोटे-छोटे पीसेस में ऐसे अलग कर लेना है। और ये जो बचा हुआ हिस्सा है इसे हम सूप में अभी इस्तेमाल नहीं करेंगे। आप चाहे तो इसे फ्राइड राइस में यूज़ कर सकते हैं या फिर आप ऑमलेट में भी इसका यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ मैंने यहाँ पे लिया है थोड़े से गाजर, बीन्स और ये जो broccoli जो अभी मैंने काट के यहाँ पे रखा है, और थोड़ा सा यहाँ पे बंद गोभी यानी कि कैबेज लिया है। और सूप में हम यूज़ करेंगे थोड़ा सा प्याज, अदरक और लहसुन, इन्हें मैंने बहुत ही फाइनली चॉप करके रखा है। तो इन सारी चीज़ों को अभी हम सूप में इस्तेमाल करने वाले हैं। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो पहले यहाँ पे मैंने देखिए कढ़ाई रखा है। कढ़ाई के गर्म होते ही इसमें हम डालेंगे दो चम्मच बटर। बटर जब मेल्ट हो जाए ना तब हम इसमें फाइनली चॉप किया हुआ लहसुन और अदरक डालेंगे। इन्हें हमें थोड़ा सा भुनना है बटर के साथ। बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे एक से दो मिनट ये अदरक और लहसुन को भूनने के बाद फिर हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। प्याज को भी हमें थोड़ी देर के लिए करीबन एक मिनट के लिए थोड़ा भून लेना है और फिर हम इसमें सारी सब्जियां डालेंगे। और एक एक करके मैंने गाजर, बीन्स, बंद गोभी, broccoli को डाल दिया है कढ़ाई में और इन्हें भी हमें पाँच से छः मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पे थोड़ा भून लेना है। और फिर हमें इसमें ऐड करना है पानी। तो यहाँ पे करीबन मैंने एक लीटर पानी का यूज़ किया है। और पानी डालने के बाद ना एक बार ऐसे सूप को चला दे और फिर थोड़ा सा वेट करें जब तक कि इसमें एक उबाल ना आ जाए। और जब सूप ऐसे बॉईल होना शुरू हो जाए ना तब हमें इसे ढक देना है। ढक के हमें इसे पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। तो पंद्रह मिनट यहाँ पे हो गया है और अब हम कढ़ाई से ढक्कन निकालेंगे। तो ये देखिए सारी सब्जियाँ ऑलमोस्ट पक गया है। और अब इस सूप को और भी हेल्दी, टेस्टी और प्रोटीन से भरपूर बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे एक यानी कि अंडा। तो सिंपली हमें एक कटोरी लेना है, उसमें एक अंडा को तोड़ के डाल देना है और फिर एक चम्मच की मदद से अंडा को अच्छे से फेंट लेना है।
अंडा फेंटने के बाद अब हम इसे डायरेक्ट सूप में डालेंगे। तो इसके लिए पहले हमें गैस को बिल्कुल हाई फ्लेम पे रखना है, सूप को हमें अच्छे से उबलने देना है और हमें सूप को बहुत ही अच्छे से चलाना है। अगर आप सूप को चलाना बंद कर देंगे तो अंडा एक ही जगह जमा हो जाएगा और खाते वक्त आपको लगेगा कि आप अंडे की भुर्जी खा रहे हो सूप में। तो बिल्कुल भी ये गलती ना करें, सूप को अच्छे से चलाते जाए और फिर इसमें अंडा डालें। नेक्स्ट हमें सूप को थोड़ा सा थिक बनाना है, यानी कि थोड़ा सा गाढ़ा बनाना है। इसके लिए हम कॉर्नफ्लोर का यूज़ करेंगे। तो एक कटोरी में डेढ़ चम्मच हम कॉर्नफ्लोर डालेंगे और इसी के साथ हम ऐड करेंगे दो चम्मच डार्क सोया सॉस। और सूप के टेस्ट को थोड़ा सा इन्हेंस करने के लिए हम यहाँ पे आधा चम्मच ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च का पाउडर यूज़ करेंगे। और अब इस कटोरी में हमें डालना है थोड़ा सा पानी और सभी चीज़ों को एक साथ मिला के एक घोल बना लेना है और इसे भी हमें डायरेक्टली सूप में डाल देना है। सेम प्रोसेस है जैसे हमने अंडा डालने के वक्त फॉलो किया था। तो पहले हमें गैस को हाई फ्लेम पे रखना है, लगातार सूप को चलाते जाना है और साथ में थोड़ा थोड़ा करके ये जो हमने घोल बनाया है ना कॉर्नफ्लोर और सोया सॉस की, इसे हमें थोड़ा थोड़ा करके सूप में डालना है।
थोड़ी देर बाद हम देख पाएंगे कि सूप गाढ़ा हो गया है और अभी हमें इसमें ऐड करना है नमक, क्योंकि हमने इसमें सोया सॉस डाला है और सोया सॉस में बहुत नमक होता है। तो आप थोड़ा सा सूप को पहले चख लें और फिर इसमें नमक डालें। तो मैंने यहाँ पे करीबन आधा चम्मच नमक डाला है। नमक डालने के बाद सूप को थोड़ा सा मिला लें और फिर हम इसमें ऐड करेंगे कटी हुई धनिया पत्ता। तो सूप है ऑब्वियसली इसमें हम धनिया पत्ता तो डालेंगे, सूप को बहुत ही टेस्टी बनाता है धनिया पत्ता। तो आप इस स्टेप को बिल्कुल भी मिस मत कीजिए। धनिया पत्ता आप थोड़ा सा इसमें काट के डालिए और फिर इसे भी मिला लेना है। तो अब हमारा ये सूप खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। आप इसे गर्मा गर्म सर्व करें। ये सूप खाने में जितना टेस्टी है उतना हेल्दी भी है। और अभी तो मानसून का सीज़न चल रहा है, बारिश के वजह से अक्सर घर पे फीवर तो होता है, तो इस टाइम पे ना आप इस सूप को बना कर खिलाइए, सबको बहुत पसंद आने वाला है। तो अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करो और मेरे चैनल Priya's recipes को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखने के लिए थैंक यू. मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ।